देखिए, अगर किसी एलसीडी या एलईडी टीवी में अगर गामा वोल्टेज से रिलेटेड प्रॉब्लम आते हैं, यानी पिक्चर में वो फॉल्ट क्रिएट होता है, तो उसके लिए यहाँ पर देखें, जैसे दो टाइप के आईसी यूज़ किए जाते हैं इसमें। जैसे ये जो डिवाइडर सर्किट बना हुआ है, जहाँ पे एबीडीडी के द्वारा जो है इसे डिवाइड करके रेजिस्टेंस के द्वारा वोल्टेज यहाँ पे इंटर किए जाते हैं। जैसे ये एक, एक साधारण एम्पलीफायर आईसी है, जो कि ऑपरेशन एम्पलीफायर बोलते हैं, जो एल एम तीन सौ चौबीस, ये और भी नंबर हो सकते हैं इसके। तो ये नॉन प्रोग्राम प्रोग्रामेबल है। तो इसमें क्या होता है कि कोई भी फॉल्ट हो इसे चेंज कर दें, डायरेक्ट लगा दें तो भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। या यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू शिफ्ट हो गई है, चेंज कर दें, सही हो जाएगा। या पीएफ ख़राब हो उसे बदल दें कैपेसिटर, तो भी सही हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे प्रोग्रामेबल आईसी लगी हुई है यहाँ पे और उसके बाद इसमें प्रॉब्लम आ गया, तो इसमें जो वोल्टेज डिफरेंस होता है इस आईसी के द्वारा, जैसे इसमें क्या होता है कि एक स्टैटिक रेजिस्टेंस होते हैं, जैसे तीन इन हुआ तो ये इंटरनल एम्पलीफाई करके ये कई गामा बना लेते हैं। जैसे यहाँ पर देखें, ये यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात, मान लीजिए सेवन यहाँ पे गामा वोल्टेज रेडी किया गया है। तो ऐसे यहाँ पर हैं तीन इन करें या चार इन करके इन इसके इंटरनल जैसा डिजाइन हो उस आईसी का, उसी हिसाब से यहाँ पे ये आउट कर लिया जाता है पिनों के द्वारा गामा। अब इसमें अगर कोई भी वोल्टेज डिफरेंस होते हैं तो पिक्चर पे प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। अब इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, आपको आईसी न चेंज करके इसके इंटरनल जो सॉफ्टवेयर होते हैं उस सॉफ्टवेयर को आप जो डाटा करेक्ट हुए हैं उसको आप जो है फिर से इसमें सॉफ्टवेयर डालने होंगे, जो इस सेट के हिसाब से होता है वो आप इसके सॉफ्टवेयर डालेंगे तो उसके बाद ये जो है अपने आप ऑटोमेटिक तरीके से ये फिर अपने जो ओरिजिनल इसके वोल्टेज आउट हो रहे थे वो ओके हो जाएगा सेट। तो इसमें फॉल्ट देखने के लिए आपको ये भी देखना होगा कि प्रोग्रामेबल है या नॉन प्रोग्रामेबल। तो इन सब सारी चीज़ों को देखते हुए इस फॉल्ट को टेस्ट आउट करने की ज़रूरत होती है। हालांकि हम आगे हम और भी अभी इसके बारे में बताएंगे। पहले तो यहाँ पर देख लें, जैसे इसमें ये हमारा गामा वोल्टेज है और ये कफ है, सोर्स कफ, और यहाँ सोर्स कफ से जुड़ा ये सोर्स है। जितने भी यहाँ पे पिक्सल होंगे सब में एक अंदर टीएफटी लगी होती है और इसका गेट ये है, और गेट यहाँ पे हमेशा जानते ही हैं रो से जुड़ा होता है। जो हमारा गेट ड्राइव ये कफ होता है, इसके द्वारा ये ड्राइव करते हैं। तो ये टोटल लाइनें हैं, ये जितने ये जो है पिक्सल के रूप में, ये एक टीएफटी के रूप में होता है। ये अपना इसका जो स्विचिंग होता है इंटरनल, और उसी स्विचिंग के अनुसार ये स्टेप बाय स्टेप जो है ये हमारा लाइनिंग स्कैनिंग होता है। यानी एक एक टुकड़े में ये पिक्चर जुड़े होते हैं, यानी एक एक लाइन के रूप में जुड़ा होता है। टोटल ये क्या होता है, जितने ये लाइन है ऐसे हॉरिजॉन्टल, ये सारे लाइनों के रूप में पिक्चर टुकड़े टुकड़े करके ऐसे ऐसे करके जो है आपको उसमें जुड़ा हुआ मिलेगा। हमारी आंखें उसे देख नहीं पाती, लेकिन स्कैन कंटिन्यू पूरी पिक्चर स्कैन नहीं होती है। आपको बता दें कि जैसे आप कोई भी आप उसका जो किताब खोलते हैं तो किताब के पन्ने को अगर आप घुमाएंगे, यहाँ पे इसका एग्जांपल ले लेते हैं, ऐसे आप करेंगे ऐसे, तो यहाँ जो ऐसे स्पीड है ये चेंज करने का, यानी स्कैन, तो ये इसी तरीके से स्कैन होता रहता है। ये ऐसे यहाँ तक जलेगा, इसके बाद यहाँ पे बंद हो जाएगा, क्योंकि इसकी फ्रिक्वेंसी यहीं तक है, ये इससे ज़्यादा नहीं जल सकते ये जो पिक्सल है। और जैसे ही ये यहाँ पे पूरा करेगा अपनी फ्रिक्वेंसी, तुरंत ही चेंज होके स्टार्ट हो जाएगा नेक्स्ट लाइन। तो ऐसे यहाँ पे एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, ऐसे जैसे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो हम देखते हैं उसमें स्कैनिंग के टाइम रिट्रेस लाइन, तो रिट्रेस लाइन यहाँ पे आपको दिखेगी नहीं, वो ऑन ऑफ के रूप में वो आपको दिखाई नहीं देगा। जैसे सीआरटी में आपको रिट्रेस लाइन देखने को मिलता था फॉल्ट होने पे, वो इसमें नहीं रिट्रेस लाइन होगा। इसमें डिजिटली जो है स्कैनिंग है, स्कैनिंग इतनी फास्ट है लाइनों की कि आपकी आंखें उसे देख नहीं सकती। उस वो देख कब सकते हैं कि जब कोई लाइन शॉर्ट हुआ यहाँ पे, अब वो कौन सी वहाँ यहाँ इसमें जो है कोई भी लाइन शॉर्ट हो सकती है पिक्सल की, और इसके इफेक्ट तुरंत उसके सी के बी लाइन पे पड़ेंगे। तो इसका क्या है कि ये कंडीशन डिपेंड करता है कि किस सिचुएशन में ये फॉल्ट हुआ है, क्योंकि इसमें लाइनें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों होते हैं। तो इसमें जैसे ये गामा वोल्टेज है, और गामा में आरजीबी जैसे इन होता है। अब वो आपको यहाँ जब बता दें कि जैसे ये गेट हमारा वोल्टेज मिलेगा और ये ऑन होगा, ऑन होगा तो सिग्नल इसी पे ट्रेवल करेगा जो आरजीबी है, वो भी डेटा जीरो वन के फॉर्म में ये जाएगा। अभी सोर्स से होके ड्रेन पे पहुंचेगा। अब यहाँ पे जो ड्रेन के बाद जो ये लगा होता पिक्सल, ये अब पिक्सल के बाद यहाँ पे बीकॉम वोल्टेज दिए जाते हैं। तो अब क्या होगा कि इसी डेटा के अनुसार ये जो है या लो या हाई जैसा भी है उसी हिसाब से इसके पिक्सल के लाइट इमेज के रूप में फ्लैश होते हैं, जो कि एक ग्राफ बनाते हैं पूरे टीवी पे, वो होता है हमारा इमेज। वो चाहे वीडियो हो चाहे फ़ोटो हो, उसी के फॉर्म में आपको दिखाई देता है इस पूरे डिस्प्ले पे।